So hello everyone, once again very welcome back to new video. So जितने भी यार स्टूडेंट NEET 2023 का एग्जाम दिए, आप सभी का यार बहुत सारे स्टूडेंट का जो है डिमांड आ रहा था कि भैया मेरा मार्क्स जो है 200 टू 500 के बीच में आ रहा है, तो आखिरकार हमारे लिए बेटर ऑप्शंस क्या हो रहे होंगे, कौन सा कॉलेज हमें मिल पाएगा, कौन सा कोर्स हमें मिल पाएगा, हमारे लिए क्या बेटर कोर्स क्या कॉलेज रहने वाला है, या तो फिर हमें इस बार जो है एडमिशन लेना चाहिए फिर ड्रॉप लेना चाहिए। तो इन सभी क्वेरीज का जो है इस वीडियो में जो है मैं आंसर देने वाला हूँ। अगर जो आपका मार्क्स 200 टू 500, 250, 300, 350, 400, 450, 500 यानी कि बिलो 500 अगर जो मार्क्स आ रहा है तो आपको क्या मतलब बेस्ट ऑप्शन हो रहा होगा, है ना। मैं यार मतलब कि समझ सकता हूँ कि आपका जो भी स्टूडेंट का 500 के बिलो मार्क्स रहता है तो कहीं ना कहीं यार मतलब कि एक है ना मन में संशय होते रहता है कि आखिरकार मेरे को कॉलेज मिलेगा, मेरा जो ड्रीम है एमबीबीएस को एमबीबीएस करना, वो सीट हमें मिल पाएगा फिर नहीं मिल पाएगा। तो इसके बारे में जो है इस वीडियो में बात करने वाला है। इससे पहले अगर चैनल पे आप लोग नए हो तो चैनल को मेक श्योर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि NEET 2023 counselling से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो आपको मिलते रहेंगे इस चैनल पे। सो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड आप सभी के लिए मैंने जो है एक टेलीग्राम चैनल भी बनाया हुआ है जहाँ पे कि सभी लोग जो है NEET 2023 से रिलेटेड एंड आप अगर जो ड्रॉप लोगे NEET 2024 का प्रिपरेशन करोगे तो ये सबसे रिलेटेड बहुत सारे जो है वीडियो आपको मिलते रहेंगे, है ना। सो चलो फाइनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लिंक जो है मैंने टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सबसे पहले यार देखो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की यार बात करूं, अगर जो आपका 500 से कम मार्क्स है तब तो यार देखो यहाँ पे बहुत ही कम चांस है कि एमबीबीएस सीट जो है आपको इम्पॉसिबल है एनी स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज। आपको स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज में तो बिल्कुल ही इम्पॉसिबल है कि यानी कि आपको एमबीबीएस सीट मिल सकता है, पॉसिबल ही नहीं है ना। बेटर ऑप्शन है आपके पास, अगर जो है आपका फर्स्ट ड्रॉप था, सेकेंड ड्रॉप था, तो आप यार एक और चांस दे सकते हो नेक्स्ट ईयर के लिए। अगर जो आपका अराउंड अराउंड 500, 450 टू 500 मार्क्स के बीच में है तो आप यार बेटर ऑप्शन आपके लिए यही रहेगा कि नेक्स्ट यानी कि एक चांस आपको और देना चाहिए। एंड नेक्स्ट ईयर डेफिनेटली जो आपका 650 टू 700 के मार्क्स के बीच में रहता है तो कंफर्म आप स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज में आपको एक अच्छा एमबीबीएस सीट भी आपको मिल रहा होगा, है ना। तो कंफर्म यार आपको जो है ड्रॉप लेना चाहिए 600, 650 टू 700 मार्क्स जो है नेक्स्ट ईयर आपके पास वो पॉसिबिलिटी है, आपके पास यार वो पोटेंशियल है कि आपका अगर जो 500 के अराउंड में अगर जो मार्क्स आया है तो आप नेक्स्ट ईयर 650 700 मार्क्स तक जो है पहुंच सकते हो, है ना। बाकी यार आपको यही करना है कि यार आपने मतलब कि ड्रॉप 2-3 साल से ले रहे हो तो आपको सारी चीजें यार फिर पता होती है, हो जाती है कि आखिरकार आपने क्या-क्या मिस्टेक्स किया है, आपको क्या-क्या जो है इंप्रूव करना है, किस तरीके से अपने टाइम टेबल को मैनेज करना है, किस तरीके से आपको सब्जेक्ट का स्टडीज को मैनेज करना है। तो इन सभी चीजों को मिस्टेक्स को अपना देखो एंड इंप्रूव करो एंड नेक्स्ट ईयर के लिए यार जो है आप ड्रॉप ले सकते हो। बाकी यार मैं और क्या ऑप्शन है वो भी मैं नेक्स्ट जो है बात करने वाला हूँ। अब यार फाइनली बात कर लेते हैं S C S T category and के marks. S C S T P W D category का अगर जो मार्क्स आपका 400 टू 500 के बीच में है तो आप यार मतलब कि सेफ कैटेगरी में आपको यार चांसेस है कि आपको state government college MBBS seat जो है आपको मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि आपको स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज में स्टेट कोटा के थ्रू आपको जो है एमबीबीएस सीट मिल जाएगा, है ना। अगर जो है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो तो 350 प्लस मार्क्स पे जो आपको safe score MBBS in government college मिल रहा होगा। अगर जो आपका फर्स्ट एंड सेकेंड अटेम्प्ट था तो students you can drop for the next year. आपके पास यार चांसेस है कि आप एक अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज में, एक बेटर गवर्नमेंट कॉलेज में आपको यार एम्स कॉलेज में मिल रहा होगा। अगर जो 400 टू 500 मार्क्स के बीच में आ रहा है S C S T PWD candidate के लिए, तो आप यार नेक्स्ट ईयर के लिए अगर जो ड्रॉप लेते हो तो आपका मैक्सिमम चांसेस है कि आपका 600, 6.
सिक्स फिफ्टी के अराउंड में आ जाता है तो आपको हंड्रेड परसेंट फिर हंड्रेड परसेंट चांसेस है कि फिर आपको एम्स कॉलेज में एमबीबीएस सीट मिल रहा होगा, है ना। तो आपको यार सेम वही आपके यार वर्क करना है आपके मिस्टेक्स पे, तो आप जो है नेक्स्ट ईयर जो है बहुत ही अच्छा कर सकते हो। अगर जो आपका फर्स्ट ड्रॉप सेकंड ड्रॉप था तो एक चांस जो एटलीस्ट यार और देना चाहिए, है ना। अगर जो आपका 25 ईयर से कम एज है ना तो आपको यार जरूर से जरूर आप इक्कीस साल बाईस साल को तो आपको एक चांस और देना चाहिए यार, क्योंकि एमबीबीएस का कोई भी तोड़ नहीं है ना। कोई अगर जो B M S B B H M S हो गया, बी यू एम एस, ये सभी कोर्स करते हो तो मतलब क्या ठीक है, बेटर ऑप्शन है, लेकिन मतलब एमबीबीएस का तो कहीं भी तोड़ नहीं है। एक गवर्नमेंट कॉलेज से एमबीबीएस करते हो तो आपका यार मतलब कद जो है ना वो आ, मतलब कि एक बोलते हैं ना कि आपको सोसाइटी में एक अलग ही रिस्पेक्ट से, एक अलग ही नजरिए से देखा जाता है एमबीबीएस डॉक्टर को, है ना। तो बेटर रहेगा कि अगर जो इतना मार्क्स आ रहा है तो आप ड्रॉप ले सकते हो। बाकी यार अगर जो वैसे स्टूडेंट जो जिनका कि फोर्थ फिफ्थ या तो फिर सिक्स ड्रॉप आपका था तो मेक श्योर आप जो है गवर्नमेंट स्टेट कोटा के थ्रू आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल रहा होगा, है ना, 400 टू 500 मार्क्स के बीच में। अब अगर बात करते हैं more than 450 marks for general या फिर ओबीसी कैटेगरी से, अगर जो है जैसा कि मैंने बात किया था कि आपका अंडर 500 मार्क्स के बीच में है, यानी कि 400 450 ये सब मार्क्स है, तब यार आपके लिए क्या क्या चांसेस है। There is possibility BMS in government college. आपके पास यार चांसेस है कि आपको एमबीबीएस सीट तो बिल्कुल भी नहीं मिल रहा होगा यार, बहुत ही मुश्किल है कि एमबीबीएस सीट कोई भी दिला सकता है, काउंसलिंग के थ्रू ही होता है। एंड अगर जो है कोई ऐसा बोल रहा है कि मैं तुम्हारे को एमबीबीएस सीट दिला दूंगा, इतना पैसे दो, ये करो वो करो, तो वो सब के यार फर्जी के चक्कर में नहीं पड़ना, क्योंकि इस बार इस टाइम यार मतलब ये जो सीजन होता है ना, ये फर्जी वाले का जो फेक न्यूज ये सब जो फेक ये सब इधर उधर करने वाले जो होते हैं ना, उनका जो बहुत ही ज्यादा ये सब आपको इस तरीके से ट्रस्ट दिलवाएंगे, ये कॉलेज में मेरा कॉन्टेक्ट है, यहाँ कॉन्टेक्ट है, वहाँ कॉन्टेक्ट है, तो ये सब के चक्कर में बिल्कुल भी नहीं पड़ना है, क्योंकि प्रीवियस ईयर का डेटा के बेसिस पे मैं ये सारी बातें मैं जो आपको बता रहा हूँ, है ना। तो 450 के मार्क्स के बीच में अगर जो है आपका 450 के राउंड में अगर जो आपका मार्क्स है एंड अगर जो आप जनरल ओबीसी कैटेगरी से हो तब जो है आपको चांसेस है एमबीबीएस सीट नहीं, लेकिन बीएमएस जो कि यार अच्छा कोर्स माना जाता है, एमबीबीएस के बाद जो है BDS and BMS BUMS BHMS यही सब कोर्सेस आ रहे होते हैं, तो आपको स्टेट कोटा के थ्रू स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज में आपको बीएमएस सीट मिल रहा होगा एंड इसके साथ साथ बीएचएमएस भी आपको मिल रहा होगा। And in private college BMS BHMS fees three lakh to three point five lakh, आपको स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज तो मिलेगा ही मिलेगा, बाकी प्राइवेट कॉलेज में जो है आप भी जा सकते हो, प्राइवेट कॉलेज में भी आपको BMS and B A BHMS का जो फीस होता है वो three lakh to three point five lakh के बीच में आपका लग रहा होता है any state government college, any state private college में, है ना। बाकी यार इसमें अपॉर्चुनिटी क्या है, बहुत सारे स्टूडेंट बोलते रहते हैं कि B A, B H M S हो गया, बी एम एस हो गया, ये सब में अपॉर्चुनिटी क्या होता है, आखिरकार डिग्री कंप्लीट होने के बाद क्या कर सकते हैं। तो आप यार गवर्नमेंट या तो फिर प्राइवेट हॉस्पिटल में जॉब भी कर सकते हो एंड इसके साथ साथ आप अपना क्लिनिक भी ओपन कर सकते हो, अपना जो हॉस्पिटल ये सब ओपन कर सकते हो। आपका टाउन में बहुत ही ज्यादा डिमांड है B M S and B H M S जो डिग्री कर लेते हैं उसके बाद फिर बहुत ही ज्यादा आपका स्कोप हो रहा होगा, है ना। एंड बाकी यार सेम आप मतलब नेक्स्ट ईयर के लिए आप ड्रॉप भी ले सकते हो, अगर जो यार आपका आपका सेकंड ड्रॉप थर्ड ड्रॉप था तो एक ड्रॉप एक और चांसेस अपने आप को दे सकते हो। अदरवाइज आप सिंपली से आपने अगर जो यार पांच छह ड्रॉप आपका पांचवा छठा ड्रॉप था तो आप जो है मेक्स और एडमिशन भी आप ले सकते हो, है ना। नेक्स्ट यार बात करते हैं एक और यार कोर्स होता है MBBS, BMS, BDS, BUMS, BHMS के अलावा भी एक बीएससी नर्सिंग का कोर्स होता है। अगर जो आपका मोर देन 350 मार्क्स अगर जो आपका आया हुआ है तो मोर देन 350 मार्क्स 360, 380, 400, 450, 500 यानी कि 350 टू 500 मार्क्स के बीच में है तो आपको बीएससी नर्सिंग कॉलेज इजीली आपको मिल सकता है। प्रीवियस ईयर तीन चार सालों की से अगर जो बात करें तो बीएससी नर्सिंग का जो होल्डर का बहुत ही ज़्यादा वैकेंसी देखने को मिला है, चालीस से पचास हज़ार का जो है आपको सैलरी के साथ, मतलब फ्रेशर स्टूडेंट को जो है आपका डिग्री कंप्लीट होगा फोर्टी टू फिफ्टी थाउजेंड आपका जॉब इजीली लग जाता है ना। परमानेंट अगर जो किसी भी हॉस्पिटल में अगर जो आपका जॉब लगता है तो आपका और सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड का आपका स्टार्टिंग सैलरी हो रहा होगा, है ना। एंड इसमें जो है आपको state government government college state counselling में आपको पार्टिसिपेट करोगे तो जो है मोर देन थ्री फिफ्टी मार्क्स है तो आपको इजीली जो है बीएससी नर्सिंग का कोर्स आपको मिल जाएगा, है ना। तो आपका अगर जो थ्री फिफ्टी प्लस मार्क्स है तो आप बीएससी नर्सिंग के लिए भी जा सकते हो। ये भी यार एक मतलब कि यार अगर जो पूरा एकदम से थक हार चुके हो कि पिछले तीन चार साल से लगे हुए पांच साल हो गया है तो फिर यार आपके लिए ये भी एक बेटर ऑप्शन हो रहा होगा। नेक्स्ट यार बात करते हैं यार दो सौ अढ़ाई सौ बिलो यानी कि 300 मार्क्स यार तो आपके लिए सबसे बेटर ऑप्शन हो रहा होगा कि और भी यार आप नेक्स्ट एक चांस और दे करके देखो, है ना, ताकि यार आपको आ, मतलब कि 300 प्लस अगर जो मार्क्स आता है तो आपको एटलीस्ट बीएससी नर्सिंग कोर्स ये सब मिल सकता है। या तो फिर यार नेक्स्ट वही आपका ऑप्शन है सबसे लास्ट कि आप प्राइवेट कॉलेज में जो है आप जो है एडमिशन ले सकते हो, है ना, क्योंकि यार मतलब कि और तो 200 250 मार्क्स पे यार कहीं कोई गवर्नमेंट कॉलेज ये सब में या तो फिर कोई कोर्स में आपको एडमिशन मिल नहीं होता, मिल नहीं रहा होगा, है ना। बाकी यार जैसे कि मैंने बताया टेलीग्राम चैनल में आप लोग जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना है। चैनल पे आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि और भी बहुत सारे वीडियो जो है आपको काउंसलिंग जैसे ही स्टार्ट होगा तो काउंसलिंग से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो आते रहेंगे। सो मेक श्योर चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लेना एंड टेलीग्राम चैनल में भी आप लोग ज्वाइन हो जाना, है ना। तो बाकी बस यार, बाकी मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। So thank you very much and wish you all the very best. Bye bye, love you all, thank you so much.